गाइस आज हम बात करेंगे hair loss के ऊपर। जनरली लोगों के बाल झड़ते हैं बहुत ज़्यादा और अक्सर जब से मैंने वो अपना वीडियो रिलीज़ किया है बीएड को लेके, तब से मेरे पास लगातार रिक्वेस्ट आ रही है कि सर कुछ hair loss के ऊपर बनाओ, बाल झड़ रहे हैं हमारे। तो यहाँ पे हम वो दोनों सिनेरियोज कवर करेंगे, यानी कि वो लोग जो anabolics यूज़ कर रहे हैं और Bodybuilding के अंदर हैं, साथ में वो लोग जो जनरल लोग हैं जो इस तरह की चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करते हैं, स्टिल उनके बाल झड़ रहे हैं, तो इन दोनों ही सिनेरियोज को हम इसमें कवर करेंगे। तो भाई टिपिकली बाल झड़ना जो होता है उसको हम लोग ठीक से समझ नहीं पाते हैं कि एक्चुअल में बाल झड़ना हम किसे कहते हैं। देखिए, अगर आपके डेली के पचास से सौ बाल झड़ रहे हैं और उसकी जगह पर नए बाल आ रहे हैं तो ऑब्वियसली वो एक बाल झड़ना नहीं हुआ, आपके बाल नहीं झड़ रहे हैं। तो बाल झड़ना फिर किसे कहते हैं? इसके लिए हमें दो बायोलॉजी के अलग प्रोसेस को समझना पड़ेगा। जब हम उसको समझ जाएंगे तो ऑब्वियसली हम लोगों को क्लियर हो जाएगा कि हमारे बाल क्यों झड़ रहे हैं और उनको रोकने के क्या-क्या तरीके हैं। तो जैसा कि हमने पिछली अपनी वीडियो में डिस्कस किया था बीएड के ऊपर कि हमने उसमें एक, एक जो है एक फेज़ बनाया था जिसमें हमने ये बताया था कि क्या साइकिलिंग होती है बालों की, हमारे शरीर पर बाल कैसे आते हैं। तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखा है वो उसको जाके देखें, वहाँ पर भी हमने एक डिटेल डिस्कशन किया था। पर भी हम बहुत डिटेल डिस्कशन करने वाले हैं कि क्या होता है, बाल कैसे आते हैं और क्यों नहीं आ रहे हैं, या क्या ऐसा होता है कि बाल झड़ जाते हैं अचानक से। तो सारी चीज़ों का इस पर डिस्कशन करेंगे। तो भाई शुरुआत करते हैं हमारी पहली बायोलॉजिकल साइकिल, यानी कि बाल उगने के, जब हमारी बॉडी पे फर्स्ट टाइम बाल आना शुरू होते हैं। तो गाइस वो जो साइकिल होती है वो तीन फेजेस के अंदर होती है। उसमें जो सबसे पहला फेज आता है वो आता है कि जब हम जन्म लेते हैं। जब हम जन्म लेते हैं तो सबसे पहले जो हमारे ऊपर बाल होते हैं वो हमें अपनी माता जी की तरफ से मिलते हैं, यानी कि हमारी मदर की साइड से मिलते हैं। उन बालों को बोला जाता है लेनुगो हेयर्स। उसके बाद जो दूसरी तरह के बाल होते हैं, यानी कि जो उन बालों के झड़ने के, यानी वो जो बाल होते हैं लेनुगो हेयर्स, वो आठ से दस महीने में झड़ जाते हैं और उसके बाद जो उनको रिप्लेस करते हैं बाल, वो होते हैं आपके वेलस हेयर्स। तो जब आपके वेलस वाले बाल आते हैं तो ऑब्वियसली लेनुगो को ही रिप्लेस कर देते हैं। फिर एक बड़ा ट्रांजिशन होता है इन बालों के बीच में, जो कि होता है करीबन चौदह से सोलह साल की उम्र के बीच में, यानी कि जब जनरली लोग हम प्यूबर्टी को हिट करते हैं तो वो जो ट्रांजिशन होता है उसके अंदर जो बाल आते हैं वो होते हैं टर्मिनल हेयर, यानी कि वेलस जो है वो एक बायोलॉजिकल प्रोसेस के अंदर आते हैं जिसमें testosterone उनके बीच में आता है और उनको टर्मिनल हेयर्स बना देता है। अभी बहुत लंबी चौड़ी बायोलॉजी होगी, मगर इसको हम बहुत सिंप्लीफाई कर देंगे आगे जाके, आपको पूरी प्रॉपरली समझ में आ रहा होगा। तो मेरे हिसाब से जहाँ तक आप ओवरऑल समझ चुके होंगे कि आपके बाल कैसे उगते हैं और कौन-कौन सा ऐसा स्टेज आता है जहाँ पे आपके बाल बदल रहे हैं या नए बाल आ रहे हैं उनकी जगह पे। तो गाइस लगभग आप ऐसा समझ लीजिए कि आपके तेरह से सत्रह साल की उम्र में अच्छे खासे बाल जो है वो ट्रांसफॉर्म हो चुके होते हैं और testosterone वाले बाल, यानी एंड्रोजेनिक बाल, हम ऐसा समझते हैं, आपके एंड्रोजेंस वाले बाल जो है वो आपके पूरे शरीर पे आ चुके होते हैं। मगर हम यहाँ पे बात करें उस फेलियर की जिसके दौरान ये बाल हमारे शरीर से चले जाते हैं। जनरली सर पे जो है लोगों के बाल झड़ जाते हैं, यानी उनके माथे पे एम शेप बन जाती है, या उनके या जो उनकी जो प्राइमरी लाइन है हेयर्स की पीछे की तरफ सरकना शुरू हो जाती है और वो एक तरीके से गंजेपन की तरफ आ जाते हैं। तो इस तरह की दिक्कत क्यों होती है या ऐसा क्या हो रहा है, इसके लिए अब हम समझते हैं अपने दिनचर्या वाली एक साइकिल को, यानी कि डेली जो हमारी बालों की एक लाइफ साइकिल होती है वो भी होती है, जिसमें आप देखते हैं कि डेली आपके कुछ कुछ बाल टूट रहे हैं, या जब भी आप नहाने के लिए जाते हैं तो थोड़े थोड़े बाल आते हैं हाथों में, तो वो क्या होता है? तो इसको समझने के लिए आप समझ सकते हैं कि एक तरह का साइकिल है हमारे बालों का। तो इसकी शुरुआत होती है जब हमारा बाल जो है स्कैल्प से बाहर आता है, यानी कि शुरुआत हुई है उसकी उगने की, तो उसको बोला जाता है एनाजन। इस प्रोसीजर को एनाजन बोला जाता है। जब ये प्रोसीजर कंप्लीट हो जाता है, यानी बाल वो आ चुका होता है, तो उसको बोला जाता है कैटाजन, यानी कि अब वो बाल जो है निकल चुका है, यानी कि वो ग्रोइंग फेज में है। जब एनाजन के बाद वो ग्रोइंग फेज में है, कैटाजन की तरफ जा रहा है। उसके बाद आता है आपका एक टेलोजन फेज, जिसके अंदर वो रेस्ट फेज के अंदर आता है, और यहीं से वो बाल टूटता है और वापस से एक प्रोसीजर बनता है जिससे वापस से वो एनाजन फेज से फिर से शुरू होती है उस बाल की ग्रोथ। तो ये कंप्लीट बाल की लाइफ साइकिल होती है। अब इसमें एक फेलियर आता है, यानी कि फेलियर कहाँ पर आ रहा है आपका, जब आपके टेलोजन हेयर जो हैं वो एक्सोजन हेयर हो गए, यानी कि वो झड़ गया बाल, और वहाँ पे उसको जो ट्रिगर बनाना था एनोजन हेयर्स के साथ वो नहीं बना पाया, जिसकी वजह से आपके वो बाल वहाँ से हट गए, जिसको हम बोलते हैं कि बाल फॉल आउट हो रहे हैं या बाल झड़ना शुरू हो गए हैं। तो ये थोड़ी सी ज़्यादा बायोलॉजी हो गई, तो इसको हम साधारण भाषा में अगर समझें तो आप इसको एक मोबाइल के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि जनरली जब हम एक फ़ोन यूज़ करते हैं तो हम जब उसको चार्ज करते हैं तो वो आप ऐसे समझ सकते हैं, जिस समय हमने उसको ऑन किया, चार्ज किया, तो वो एक एनाजन फेस है। उसके बाद जब हम उसको यूज़ कर रहे हैं तो उसका वो कैटाजन फेस है, जब हम उसका इस्तेमाल कर रहे होते हैं। फिर एक टाइम आता है जब वो दोबारा से टेलोजन फेस में आता है, यानी कि उसकी बैटरी ख़त्म होने वाली है, तो हम वापस से उसको चार्जिंग पे लगाते हैं। मगर एक टाइम पे ऐसा आता है कि वो अचानक से हम उसको चार्जिंग पे लगा रहे हैं और एक फेलियर आ गया जिसकी वजह से हम उसे चार्ज नहीं कर पाए। अब वो फेलियर किसी भी तरह का हो सकता है कि हमारा चार्जर ख़राब हो गया है, हमारे फ़ोन की बैटरी ख़राब हो गई है, हमारा फ़ोन किसी तरह से ख़राब हो गया है। सिमिलर तो होता है हमारी बॉडी के साथ, यानी कि जब भी हम इस फेजेस में निकलते हैं तो यहाँ पे जो टेलोजन से एक्सोजन तक जाने की जो कहानी थी उसके बीच में एक ब्रेकडाउन आ जाता है। अब बात करते हैं उन फेलियर्स की जिनकी वजह से ये वाला जो ट्रांजिशन है वो फेल होता है। तो गाइस जो जनरल फेलियर देखा गया है इसमें सबसे टॉप पर आता है जेनेटिक फेलियर, यानी कि हमारी बॉडी में जेनेटिक फेलियर है बालों को लेकर, वो यहाँ पर ट्रिगर हुआ और आपकी बॉडी ने टेलोजन हेयर से एनोजन हेयर तक का सफ़र पूरा ना करके एक्सोजन को ट्रिगर किया, यानी कि आपके बालों का झड़ना ट्रिगर किया कि वो अब जो है और नहीं उगेंगे, अब यहाँ से वो झड़ जाएंगे। यहाँ पे जेनेटिक एक मेजर रोल प्ले करते हैं। दूसरी ओर आता है यहाँ पर हार्मोन इम्बैलेंस या हार्मोन के प्रोडक्शन में गड़बड़ होना। तो जनरली जो हमारे बाल हैं वो डीएचटी पे डिपेंडेंट होते हैं। अगर डीएचटी हमारा ज़्यादा बढ़ेगा तो ज़्यादा सीबम की सिक्रेशन बढ़ेगी, जिसकी वजह से बालों के झड़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसके अलावा भी और से कई तरह के फेलियर्स आते हैं, जैसे कि स्किन कंडीशंस।
जनरली ये स्किन कंडीशन वाला जो फेज़ आता है कुछ ड्रग्स के इस्तेमाल के टाइम पे आता है, या फिर जनरल पसीना बहुत ज़्यादा आ रहा है, या फिर बालों का ठीक से खुला ना रहना, बंधा रहना, जिसकी वजह से बालों पे पसीना ज़्यादा आना, वो भी एक मेजर कंडीशन बन जाती है बालों के झड़ने की। उसके अलावा कुछ कंडीशंस देखी गई हैं, जैसे कि स्कैल्प के अंदर इन्फेक्शन होना। हमारा स्कैल्प के अंदर जो है फंगल इन्फेक्शन लग गया है, जिसकी वजह से बाल झड़ रहा है हमारा। और जो है कोई अनवांटेड ड्रग्स का इस्तेमाल करना जो कि जनरली जो है Bodybuilding के अंदर होता है, यानी कि हम कोई ज़्यादा ऑयल सिक्रीशन वाली दवाइयों का इस्तेमाल कर लेते हैं बॉडी को बनाने के लिए। सिमिलर वो एक बैड इफेक्ट दिखाती हैं कि हमारे उससे बाल झड़ जाते हैं, तो उसको भी कैसे क्योर करेंगे वो भी हम इस वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। और कुछ अनवांटेड प्रोडक्ट्स का ऑब्वियसली इस्तेमाल कर लेना बालों के ऊपर, जिसकी वजह से हमारा फॉलिकल या रूट डैमेज हो गया। उसके बाद आता है हेयर ट्रॉमा, यानी कि हेयर ट्रॉमा का मतलब होता है कि अपने बालों को अलग गलत तरह से बांधा हुआ है, यानी कि आप जनरली देखते हैं कि कुछ पोनी टेल रखते हैं बालों को, बालों को इस तरह से बांध कर रखना, या फिर बालों के अंदर ऐसे गुच्छे बना लेना, ये भी एक बड़ा रीज़न बनता है एलोपेशिया का, यानी बाल झड़ने का। उसके अलावा जो और रीजंस देखे गए फीमेल्स के अंदर, वो है प्रेगनेंसी या फिर प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए कुछ दवाइयों का इस्तेमाल करना। जिन जो लेडीज़ प्रेग्नेंट नहीं हो पाती हैं कुछ दवाइयों का इस्तेमाल करती हैं टू कंसीव प्रेगनेंसी, सो वो भी जिनसे उनके जो है hair loss होते हैं। और साथ ही साथ आप किसी बीमारी से शिकार हो जाएं, यानी कि कैंसर जिसमें आपको कीमोथेरेपी लेना है, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, इस तरह की चीज़ों के अंदर भी hair loss देखा गया है। तो यहाँ पे बहुत सारे वेरियस रीज़न हैं जिसकी वजह से बाल झड़ते हैं। तो ऐसे कोई पर्टिकुलर रीज़न नहीं है, मगर हम हाँ ये ज़रूर बात करेंगे कि कौन सा ऐसा बेस्ट तरीका है जिससे आप इन चीज़ों से बच सकते हैं। तो गाइज अब बात करते हैं सॉल्यूशंस के ऊपर, वो क्या तरीके हैं जिनसे हम अपना hair loss रोक सकते हैं। यहाँ पर मैं उस कैटेगरी को भी कवर कर रहा हूँ जो लोग एनाबॉलिक यूज़र हैं, यानी कि जो anabolics steroids यूज़ करते हैं टू बिल्ड मसल्स, वो लोग भी इस चीज़ को कम्प्लीटली फॉलो कर सकते हैं कि कैसे उनके बालों का झड़ना रोका जाए। वो उनके लिए भी कम्प्लीटली सेफ होंगे ये तरीके जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। मगर उससे पहले गाइज हम एक और फेल जो हमारा मेजर फेलियर है, यानी कि जेनेटिक फेलियर, उसके ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए जेनेटिक फेलियर्स के अंदर ये जो तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ वो काम नहीं करेंगे, बट अगर आप इन तरीकों का इस्तेमाल करते हैं तो ऑब्वियसली ये जो प्रोसीजर है आपके बाल झड़ने का, इसको आप बढ़ा सकते हैं आगे। यानी कि अगर आपको 25 साल की उम्र में hair loss होने वाला है तो हो सकता है आप उसको 35-40 तक ले जाएं इन तरीकों का इस्तेमाल करके, मगर वो रोके नहीं जा सकते हैं, वो आपके झड़ेंगे। उसका परमानेंट सोल्यूशन है सर्जरी। अगर आप सर्जरी करा लेते हैं, आप हेयर ट्रांसप्लांट करा लेते हैं, तो एक चांसेस है कि आप उस प्रोसीजर को और ज़्यादा तेज़ी से बढ़ा दें या आपके बाल हो सकते हैं उसके बाद बच जाएं। स्टिल आपके जेनेटिक फेलियर है तो उनको रोकना भी बहुत मुश्किल होता है बॉडी के लिए। और अब बात करते हैं गाइस वो जनरल सोल्यूशन जिनके साथ ये जेनेटिक वाला इशू नहीं है, यानी कि उनके पिताजी या उनके दादाजी या उनके मामा या उनके नाना, इनमें से किसी के बाल नहीं झड़े हैं, मगर वो एक पर्टिकुलर इंसान है जिसके बाल झड़ रहे हैं, यानी कि वहाँ पे एक बड़ा चांस हो सकता है कि ये जो है एक जेनेटिक फेलियर नहीं है, ये ड्यू टू किसी और रीज़न की वजह से हो रहा है, जैसे कि डायबिटीज़ या कोलेस्ट्रॉल या और कोई ऐसा रीज़न, स्किन की कंडीशन या anabolics steroids का यूज़ कर लेना, ये उनमें से कोई कंडीशन हो सकती है। तो इसमें सबसे टॉप का जो सोल्यूशन आता है वो आता है मिनोक्सिडिल का यूज़ करना। तो अगर आप कोई एनाबॉलिक यूज़र हैं तो आप मिनोक्सिडिल का अपने सर के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपका hair loss ये रोक देगा। तो जब भी आप मिनोक्सिडिल का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके स्कैल्प की तरफ जो है ब्लड फ्लो को इंक्रीज़ कर देती है और उससे होता यह है कि हमारे जो बाल हैं उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलना शुरू हो जाता है और बहुत सारे चांसेस में आपकी बालों की रीग्रोथ हो जाती है मिनोक्सिडिल लेकर। दूसरा जो सोल्यूशन आता है वो आता है फिनेस्टराइड, जो कि बहुत ही ज़्यादा फेमस सोल्यूशन है इसके दौरान पे। जनरली लोग मिनोक्सिडिल और फिनेस्टराइड दोनों का साथ इस्तेमाल करते हैं। तो अगर हम फिनेस्टराइड है क्या, फिनेस्टराइड है डीएचटी किलर। तो अगर हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो बहुत सारे जो बॉडी बिल्डर्स हैं वो कंप्लेन करते हैं कि उनकी स्ट्रेंथ ड्रॉप हुई है या उनकी बॉडी पे से हार्डनेस कम हुई है। तो जनरली लोग इसका कम इस्तेमाल कर पाते हैं ड्यूरिंग their anabolic cycle, मगर जो है वो मिनोक्सिडिल का उसके बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं टू प्रिवेंट hair loss. उसके बाद तीसरा जो तरीका आता है वो आता है कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स का यूज़ कर लेना। तो बेसिकली ये एक जो है ट्रेंड डर्मेटोलॉजिस्ट करता है आपके लिए, वो आपके जो है एक प्रॉपर थेरेपी से होकर निकालता है, एक प्रॉपर साइकिलिंग करता है और कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स की आपके सर के अंदर, वो आपके सर में steroids को, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स को इंजेक्ट करेगा अलग अलग हिस्सों में जहाँ पर बाल नहीं है, और वो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स वहाँ पे बालों की ग्रोथ को बढ़ा देते हैं। तो ये एक ट्रेंड डर्मेटोलॉजिस्ट कर सकता है, ऐसा नहीं है कि आप कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स लाके खुद से लगाना शुरू कर दो। तो आपके लिए इसको एक डर्मेटोलॉजिस्ट कंसल्ट करना पड़ेगा कि वो आपके लिए ये काम करे। तो ये जो तरीके हैं ये एक बेहतर सोल्यूशंस हो सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारे और सोल्यूशंस भी अवेलेबल हैं जो ऑब्वियसली आपके लिए hair loss रोक सकते हैं। उसके अलावा एक जो सोल्यूशन है जेनेटिक फेलियर वाले लोगों के लिए कि वो हेयर पैचेस का इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि जिनके वो जेनेटिकली जा रहे हैं, बहुत अच्छी तरह से आजकल हेयर पैचेस आने लगे हैं। कुछ ढाई हज़ार रुपये से लेके पचास हज़ार एक लाख रुपए तक के हेयर पैचेस आते हैं, एक से एक अच्छी क्वालिटी के, और बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल भी होने लगे हैं। उनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा काम किया जा रहा है इंडस्ट्री के अंदर, तो आप उन हेयर पैचेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वो एक अच्छी लुक भी देते हैं बालों को, और काफ़ी सारे जो बड़े स्टार्स हैं वो भी आजकल इनका इस्तेमाल कर रहे हैं जब उनके बाल झड़ जाते हैं। उसके बाद गाइस बात कर लेते हैं कुछ मिथ्स के ऊपर कि अक्सर कुछ ऐसे मिथ्स भी फैलाए जाते हैं कि आप ये खा लो या वो खा लो, जिसके अंदर बहुत सारे सप्लीमेंट्स आते हैं, जैसे कि बायोटीन खा लेना या जेंसिंग का यूज़ करना या फिर एलोवेरा लगाना, और ऐसे बहुत सारे सोल्यूशंस हैं सप्लीमेंट वाले जो लोग लोग कंज्यूम करते हैं। मैंने इन सारी रिसर्च स्टडीज़ को पढ़ा है जिनके ऊपर इन सब चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है, बायोटीन, जेंसिंग, एलोवेरा और ऐसे बहुत सारे, मगर वो सारे ही सारे अपनी रिसर्च स्टडीज़ के अंदर फेल हो गए थे और डायरेक्ट कोई बेनिफिट नहीं दे रहे थे के बालों को वापस से रीगेन करने में, जिसकी वजह से उनकी स्टडीज़ में उनका ऐसा कोई पॉजिटिव इफेक्ट नहीं आया है आज तक। सो गाइज I hope ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करना ना भूलो।
इसी तरह सपोर्ट करते रहिए गाइस और एंजॉय करिए अपनी fitness journey with team House of Anabolics. Thank you very much guys for watching.